Hello everyone, Ram net jrf channel में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो हमारा Paper1 है उसकी unit- 10 higher education उच्च शिक्षा प्रणाली। आज हम इसके important MCQs देखेंगे जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो आइए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। अगर आप इस चैनल पर न्यू हो और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करें और साथ में बनी बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो आइए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित में से किसे कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग के रूप में जाना जाता है? ए सैडलर आयोग, बी कोठारी आयोग, सी हंटर आयोग और डी वुड डिस्पैच। तो कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग के रूप में किसे जाना जाता है? इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए सैडलर आयोग। ये क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये पहले भी आया हुआ है और आगे भी आ सकता है, तो आप इसे ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको उच्च शिक्षा के बारे में पहली नीति के रूप में माना जाता है? ए वुड प्रेषण, बी मैकाले मिनट, सी एल्फिंस्टोन रिपोर्ट और डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा वो होगा सी एल्फिंस्टोन रिपोर्ट। और ये भी हमें ध्यान रखना है कि ये कब आई थी, तो 1823 में। तो इसमें पूछा गया है कि उच्च शिक्षा के बारे में पहली नीति के रूप में किसे जाना जाता है, यानी higher education में पहली पॉलिसी के बारे में किसको जाना जाता है? एल्फिंस्टोन रिपोर्ट को। और आप इसकी डेट भी याद रखें कि ये 1823 में आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग दस जमा दो जमा तीन के लिए एक अग्रगामी माना जाता है? ए सैडलर आयोग, बी वुड प्रेषण, सी कोठारी आयोग या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा वो होगा ए सैडलर आयोग। क्वेश्चन में पूछा गया है कि दस जमा दो जमा तीन के लिए जो अग्रगामी माना जाता है वह कौन सा आयोग है? तो सैडलर आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आयोग की रिपोर्ट को शिक्षा और राष्ट्रीय विकास रिपोर्ट के रूप में जाना जाता है? ए राधाकृष्णन आयोग, बी कोठारी आयोग, सी मुदालियर आयोग रिपोर्ट या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा बी कोठारी आयोग। क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस आयोग की रिपोर्ट को शिक्षा और राष्ट्रीय विकास, विकास रिपोर्ट के रूप में जाना जाता है? तो कोठारी आयोग। और ये भी हमें मालूम होना चाहिए ये कब आया था, उन्नीस सौ चौसठ और उन्नीस सौ छियासठ, सिक्सटी सिक्स। तो कई बार एग्जामिनर सिक्सटी फोर और सिक्सटी सिक्स भी दे देता है, तो आप इन दोनों ही डेट्स को याद रखें। और इनके जो बीच वाला है, जैसे सिक्सटी फाइव, एक बार सिक्सटी फाइव भी दिया था, तो आप इनसे कंफ्यूज मत होना। इसका जो कोठारी आयोग का जो टाइम है वो सिक्सटी फोर से सिक्सटी सिक्स तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता में वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में दस जमा दो जमा तीन शिक्षा संरचना पर राष्ट्रीय समिति की स्थापना की गई थी? A doctor P D Shukla, B doctor D S Kothari या सी डॉक्टर राधाकृष्णन या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा वो होगा हमारा A doctor P D Shukla. Next question है, स्वतंत्रता के बाद सरकारी या उसकी एजेंसियों द्वारा कई आयोग स्थापित किए गए थे जिनका वर्णन नीचे दिया गया है। इन आयोगों को उनके स्थापित किए गए जाने के या पहले के बाद में क्रम लिखिए। इनका क्रम हमें देखना है। तो सबसे पहले है विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, बी माध्यमिक शिक्षा आयोग या तीसरा है शिक्षा आयोग। कूट दिए गए हैं, पहला तीस ए में दिया गया है तीसरा, दूसरा तथा पहला, बी दूसरा पहला तथा ये तीसरा, सी पहला दूसरा और तीसरा और डी पहला तीसरा तथा दूसरा। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा सी पहला दूसरा और तीसरा, ये क्रम इनका सही है। पहला दूसरा और तीसरा विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, माध्यमिक शिक्षा आयोग और शिक्षा आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समिति ने यूजीसी द्वारा प्रत्येक वर्ष बुनियादी विज्ञान के क्षेत्र में अनुसंधान पर 500 करोड़ रुपए खर्च करने की सिफारिश की? ए एम एम शर्मा समिति, बी कालेलकर समिति, सी प्रोफेसर यशपाल समिति या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए एम एम शर्मा समिति। क्वेश्चन में पूछा गया है कि किस समिति ने यूजीसी द्वारा प्रत्येक वर्ष बुनियादी विज्ञान के क्षेत्र में अनुसंधान पर 500 करोड़ रुपए खर्च करने की सिफारिश की? तो एम एम शर्मा समिति ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा स्थापित की गई समिति में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थानों की स्वायत्तता की अनुशंसा की गई। निम्नलिखित में से कौन से विख्यात व्यक्ति इस समिति के अध्यक्ष थे? A professor Anil Kalelkar, B professor Yashpal, C Sam Pitroda या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका हमारा राइट ऑप्शन होगा ए प्रोफेसर अनिल कालेलकर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष की गई थी? ए अठारह सौ सतासी, बी उन्नीस सौ एक, सी उन्नीस सौ पाँच या डी उन्नीस सौ ग्यारह। तो इसका जो हमारा राइट ऑप्शन होगा वो होगा हमारा ए अठारह सौ सतासी। इसमें पूछा गया कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना किस किस वर्ष की गई, तो अठारह सौ सतासी में, ये आप ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था वर्ष 1945 में अलीगढ़, बनारस और दिल्ली दिल्ली केंद्रीय विश्वविद्यालय की कार्य पद्धति को देखने के बाद स्थापित की गई? ए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, बी विश्वविद्यालय अनुदान समिति या सी इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड या डी भारतीय विश्वविद्यालय संघ। तो इसमें जो हमारा राइट ऑप्शन होगा, इसमें पूछा गया है कि उन्नीस सौ पैंतालीस में अलीगढ़, बनारस और दिल्ली केंद्रीय विश्वविद्यालयों की कार्य पद्धति को देखने के बाद किसे स्थापित किया गया, तो इसका राइट ऑप्शन होगा हमारा ए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग को। तो फ्रेंड्स, आज हमने इसमें higher education के टेन क्वेश्चन किए हैं। ये क्वेश्चन आपके कितने सही हुए और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए इम्पोर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो भी स्टूडेंट्स हिंदी मीडियम से पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं सभी को इन वीडियोज़ का फ़ायदा मिले। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.